Hello and Welcome दोस्तों भारतिय समीधान आखिर किस परकार बना इसका इतिहास क्या रहा और कब से इसे बनाना शुरू किया गया और इसे बनने में कितना समय लगा ये सभी क्वेस्टन जानना एक भारतिय नागरिक होने के नाते most important है और वैसे भी आपके competition exams में भारतिय समीधान से दो जरूर पूछे जाते हैं तो ये आपके exam के लिए most important होगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं भारतिय समीधान के विकास का इतिहास क्या है समीधान किसी भी देश का कानूनी दस्तावेज है और क कानूनी दस्तावेज होना जरूरी है और इसी कानूनी दस्तावेज को हम लोग समिधान कहते हैं अब समिधान जो होता है ये मुख्य रूप से दो परकार का होता है पहला है लिखित समिधान जैसे कि भारत के पास अपना एक लिखित समिधान है इसके अलावा रूस, USA, आधी देसों के पास भी अपना लिखित समिधान है और दूसरा होता है एलिखित समिधान इसके अंदर किसी भी परकार के कानूनी दस्तावेजों को लिख कर नहीं रखा जाता है उसकी जनता पर सासन एलिखित समिधान के रूप में किया जाता है जैस है 1773 का regulating act दूसरा है 1935 का भारत सासन अधिनियम और तीसरा है 1946 का cabinet mission सबसे पहले 1773 का regulating act 1757 में प्लासी की लड़ाई हुई और 1764 इसवी के अंदर बकसर का यूद लड़ा गया जिसके अंदर अंग्रेज विजई हुए और इसके बाद से ही इन्होंने भारत पर पूर्ण रूप से सासन करना शुरू कर दिया जो कि किसके दौरा किया गया था British East India कमपनी के दौरा अंग्रेजों दौरा ये दो यूद जीत लिए जाने के बाद बंगाल पर British East India कमपनी का सासन हो गया और इसी सासन को अपने अनुकूल बनाए रखने के लिए अंग्रेजों ने समय समय पर कई एक्ट पारित किये जो की भारतिय समिधान की विकास की सीडियां बनी जो भारत की जनता पर सासन करने के लिए इन्होंने अधीनियम पारित किये थे, एक्ट पारित किये थे, वही एक्ट ही भारत के समिधान का हिस्सा बने, तो यह जो अंग्रेजों द्वारा अधीनियम लाए गए थे, इनका विकास होने पर ही भारत के समिधान बना है, अब दे Supreme Court बना था उसके मुखे ने अधिस कोन थे एलिजा इंपे आगे देखिए 1935 का भारत्सासन अधिनियम तो 1733 का जो regulating act था इसके बाद एक मुखे act आता है 1935 का भारत्सासन अधिनियम 1935 के भारत्सासन अधिनियम से लगबग 60% हिस्सा हमारे वर्तमान समिधान के अंदर लिया लगबग 3-5 हिस्सा जो है वो 1935 के भारत सासन अधिनियम से ही लिया गया है उसमें कुछ तो बदलाव किये गये हैं और कुछ जो कानून हैं उनको जियोंकातियों ग्रेंड कर लिया गया है इसी अधिनियम द्वारा मियामार को भारत से अलग कर दिया गया जो कि भारत के प और 1935 के भारत सासन अधिनियम के अंतरगत ही भारतिय रिजरो बैंक जिसे हम लोग RBI बोलते हैं, रिजरो बैंक ओफ इंडिया, इसकी स्थापना भी 1 अपरेल सन 1935 के अंदर भारत सासन अधिनियम के अंतरगत की गई थी. ये कॉस्टन SSE के अंदर पूछा भी जा चुका है कि भारतिय रिजरो बैंक की स्थापना कब की गई थी, तो 1 अपरेल 1935 को. इसके बाद आता है सबसे मुखे 1946 का कैबिनेट मिशन जिसके अंतरगत भारत के समिधान को पूर्ण रूप से बना कर तयार कर लिया गया था. इसक को याद रखना है, काफी सारे एकजांस में ये पूछा जाता है कि समिधान सभा जब बनाई गई थी 1946 के अंदर कैबिनेट मिशन के अंतरगत, तो उस समय समिधान सभा के सदस्यों की कुल संक्या कितनी थी, तो कुल संक्या थी 389, इन 389 सदस्यों में से 202 में सदस्य जो थ तेराण में देशी रियास्तों के परतिनी दी थी, अब देशी रियास्तें क्या होती हैं, जहां पर राजों रजवारों का सासन रहा करता था, उन्हें बोला जाता था देशी रियास्तें, इसके अलावा चार सदस्यों थे चीफ कमिशनरी स्टेट से, अब चीफ कमिशनरी 1946, 11 December 1946 और 13 December 1946 अर्थात 9 तारिक के बाद 2 दिन 11 तारिक 11 तारिक के 2 दिन बाद 13 तारिक इस तरह से आप कियाद रखना है तो यह 3 dates हैं जो कि most important है 9 December 1946 के दिल समिदान सभा की पर्थम बैठक हुई थी क्योंकि उस समय कोई इस्थाय अध्यक्ष तो था नहीं तो इसी के कारण जो सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे सभा के अंदर डॉक्टर सचीदान अंसिना इनको एस्थाय अध्यक्ष के रूप में चुना गया था मुस्लिम लीग ने इस बैठक का बहिस्कार किया अध्यक्ष थे डॉक्टर सचीदान अंसिना उसके दो दिन बाद 11 दिसंबर को डॉक्टर राजेंदर परसाद को इस्थाय द्यक्ष के रूप में चुन लिया गया फिराती है 13 दिसंबर 1946 तो जवाहरलाल नहरू ने सभा के समक्ष उदेश्य प्रिस्ताव पारिट कर दिया और इसी के द्वारा ही समिधान बनने की जो कारेवाई है वो शुरू कर दी गई तो यहीं से शुरू हुई भारत के समीधान बनने की प्रकिरिया अब देखो कुछ मुख्य समीतियां थी और उनके कुछ अध्यक्ष हैं जो कि आपको याद रखने है एक्जाम में डायरेक्ट यहां से एक नमबर का question पूछा जाता है तो आपको यह simply याद रखना है कि कौन सी समीति के अध्यक्ष कौन थे तो संचालन समीति जो थी समीधान सभा की उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर राजिंदर परसाद जो प्रारूप समीति थी यानि कि जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी जो कि पूरा साचा ड्राचा तयार करना था उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेड कर आप जानते हैं कि प्रांतों को एक्तरित करने का काम यानि कि भारत को एक करने का काम किनों ने किया था सरदार वल्ला भाई पटेल ने तो यही अध्यक्ष थे भारतिय प्रांतिय समिधान समीती के इसको आपको याद रखना है अगला है संगिय समिधान समीती यानि कि जो कें इसके अध्यक्स थे पंडित जवारला नहरू राष्ट्रिय ध्वज संबंदी समीती की बात करें तो डॉक्टर राजंदर परसाद इसके अध्यक्स थे इसके बाद वो एतिहस एक दिन आखिर आ ही गया 3 जून 1947 को जब यह घोशना कर दी गई की भारत का बटवारा होगा क्योंकि आप जानते हैं कि मुस्लिम लेग ने पहले ही इसकी मांग उठा दी थी कि हमें एक अलग देश चाहिए इस वज़े से 3 जून 1947 को यह घोशना की गई फाइनली की देश का बटवारा किया जाएगा 31 सक्टू बरवण 1947 को किया गया तो विभाजन से पहले की जो समीधान सभा थी उसमें भी पाकिस्तान के काफी सारे राजे रजवारे और देशी रियास्ते थी इसी कारण एक दुबारा से समीधान सभा का गठन किया गया जो की 31 सक्टू बरवण 1947 को पुनरगटित हुई औ 299 और जो पहले समीधान सभा बनाई गी थी उसमें सदस्यों की संख्या 399 थी ये आपको पता है 299 इसके अंदर प्रांतिय सदस्य थे और 70 देशी रियास्तों के सदस्य चुने गए थे और यहां से भी कुछा जाता है कि जो भारत और पाकिस्तान के बटवारे के बाद समीधान सभा का पुनरगठन हुआ था उसमें सदस्यों की संख्या कितनी थी कितने तो प्रांतिय सदस्य थे और कितने देशी रियास्तों के थे ये भी आपको याद रखना है निती निदेशक तत्वों को लिया गया तो इस तरह से डोक्टर बी आर अम्बेड करने समिधान का मसोधा तयार किया तो यही वो दिन था 26 निवंबर सन 1949 जब भारत का समिधान पूर्ण रूप से बनकर तयार हुआ था और इसे समिधान सबादवारा पारित कर दिया गया हम लोग हर साल 26 निवंबर को समिधान दिवस के रूप में मनाते हैं क्योंकि इस दिन भारत का समिधान बनकर तयार हुआ था और इसे 26 जनवरी 1950 को भारत में समिधान लागू कर दिया गया और भारत एक गणतंतर देश बन गया फाइनली भारत जो है गणतंतर कब बना 26 जनवरी 1950 को जब भारत का समिधान भारत देश के अंदर लागू कर दिया गया और इसी के साथ ही भारत एक गणतंतर देश बन ग एक एतिहासी कारण है क्योंकि 26 जनवरी सन 1930 को रावी नदी के तड़ पर पंडी जवारलाल नहरू ने पहली बार भारती तिरंगे को लहराया था और यह गोशना की थी कि आज से हम सवतंतर हैं और हर साल 26 जनवरी को हम सवतंतर दीवस के रूप में मनाएंगे लेकिन आप जानते हैं कि भारत जो है वो 15 अगस्त को सवतंतर हुआ था इस वज़े से हम लोग सवतंतरता दीवस को 26 जनवरी को नहीं कर सकते थे इसी वज़े से 26 जनवरी सन 1950 को समिधान लागू करके 26 जनवरी को एक एतिहसिक दिन के रूप में इस्थापित किया गया चलिए आगे देखते हैं समिधान सभा के निर्मान के अंदर कुछ मुखे पहलू जो हैं सबसे पहली बात समिधान निर्मान की जो प्रकिरिया थी उसके अंदर 3 वर्सों से कुछ कम समय लगा था यानि कि 2 वर्स 11 महिने और 18 दिन का समय लगा था समिधान निर्मान की प्रक दिन तक इस पर बहस की गई, समीधान के निर्माण पर कुल मिला कर आप यहाँ पर खर्चा देख सकते हैं, कुल मिला कर लगबग 63,6729 रुपए खर्च हुए, जो की परती दिन लिखे जाते थे, खर्चे के अंदर, तो यहाँ पर कुल इतना खर्चा हुआ था समीधान के नि और अनुशूचियों की जो संक्या है, वो बढ़कर 12 हो चुकी है, क्योंकि 4 इसके अंदर नई अनुशूचियां आ गई हैं, तो 22 भाग, 395 में अनुशेद, और 12 अनुशूचियां वर्तमान में विद्दमान हैं, लेकिन अनुशेदों की बात करें, तो यहाँ पर जोड़े गए हैं, जिसके बाद टोटल अनुशेदों की संक्या लगबग 450 के आसपास हो गई है, तो 22 भाग हैं, मुखे रूप से 355 में अनुशेद हैं, और 12 अनुशूचियां वर्तमान के अंदर, अब बात कर लेते हैं, समीदान सभा द्वारा किये गए कुछ अन्य महत पुन कारियों की, जिसमें सबसे पहले, समीदान सभा ने 22 जुलाई 1947 को राष्ट्रिय ध्वज को अपनाया, जो भारतिय तिरंगा है, इसको अपनाया गया था 22 जुलाई सन 1947 को, ओके, आपको याद रखना है, इसके अलावा ये जो भारतिय तिरंगा है, इसका डिजाइन वेंकिया द्वारा तयार किया गया था, ये भी आपको याद होना चाहिए, भारतिय राष्ट्रगान, जो की जन गर्णमन है, जिसे गाने में 52 सेकिंड का समय लगता है, इसको 24 जनवरी सन 1950 को अपनाया गया था, यानि कि भारत का समीधान लागू करने से दो दिन पहले, 24 जनवरी 1950 को भारत के राष्ट्रगान को अपना लिया गया था, और 26 जनवरी 1950 को भारत के राष्ट्रे गीत को अपनाया गया था, ओके, कन्फ्यूज नहीं होना है, राष्ट्री गान को तो 24 जनवरी को अपना लिया गया था, और राष्ट्री गीत को उस दिन अपनाया गय जिस दिन भारत का समिधान लागू हुआ अर्थाथ 26 जनवरी सन 1950 को चलिए इसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि जब भारत सुतंतर हुआ उस समय देश को चलाने के लिए कुछ मंतरियों की जरूरत होगी अर्थाथ मंतरी मंडल के आउशकता होगी तो उस समय जो मुख्य मंतरी मंडल था वो आप यहां पर देख सकते हैं 1947 का मंतरी मंडल और यहां से काफी बार एक्जाम में कुछा जाता है तो सरोपर्थम भारत के परदान मंतरी जो की पहले परदान मंतरी थे आप सब को पता होगा पंडित जवाहरलाल नहरू थे भारत के परथम परदान मंतरी परथम ग्रह मंतरी थे सरदार वल्ला भाई पटेल जिनको लोह पुरुष के नाम से भी हम लोग जानते हैं और भारत को एक करने का जो काम था ठीक है सुतंतर भारत के पहले रेल्वे मंतरी को नह् convincing जोन मत आई ये question रेल्वे में पूछा जा चुका है इसके बाद सर्म मंतरी की बात करें वो थे जग जीवन राम रक्चा मंतरी की बात करें तो बल्डेव सिंग उस समय के ततकालिक रक्चा मंतरी थे स्वस्थे मंतरी थी, राजकुमारी अमरितकोर और वितमंतरी की बात करें तो ये थे आर के सर्मुगम शेटी उमीद करता हूँ दोस्तों आपको भारतिय समिधान का जो प्रारूप था कि बारतिय समिदान किस परकार से तयार हुआ और उसे तयार होने में कितना समय लगा और किन-किन लोगों का मुख्य रूप से योगदान था और कुछ important पहलू आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे अगर आपको वीडियो अच्छी लगिए तो लाइक और शेयर कर सकते हो अब मेरा आपसे एक question है आपको comment section के अंदर दो चीजों का answer देना है पहला तो ये कि भारत का राष्ट्रिय वाक्य क्या है अर्थात किसको हमने भारत के राष्ट्रिय वाक्य के रूप में अपनाया हुआ है और दूसरी चीज भारत का राष्ट्रिय प्रतीक क्या है इन दोनों चीजों का answer अगर आपको पता है तो नीचे comment section में comment करना otherwise इस console आपको नीचे comment में pin किया हुआ मिल जाएगा ऐसी ही educational videos के लिए चैनल को subscribe कर लेना मिलेंगे next video में तब तक के लिए वंदे मातरम, जैहिंद and bye